हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल हिंदी इंग्लिश लर्णिंग में आज हम पढ़ते जा रहे हैं मेरी प्रिय पुस्तक पर बहुती शांदार निबन तो चले वीडियो को शुरू करते हैं प्रस्तावना हमारे जीवन में ज्यान की कमी को पूरा करने के लिए पुस्तके होती हैं पुस्तके हमें सारी जानकारी देती हैं और सभी लोगों की कोई न कोई प्रिय पुस्तक जरूर होती है प्रस्तक जरूर होती है जो उसे बहुत ही ज्यादा पसंद होती है मेरी प्रिय पुस्तक मेरी प्रिय पुस्तक रामचरित मानस है यह बो स्वामी तुलसी दासजी की अमर रचना है रामचरित मानस को बहुत ही ज्यादा पवित्र माना जाता है इसे ज्यादा तर हिंदू धर्म के लोग पढ़ते हैं इस किताब को पढ़ने की बाद एक अलग ही जान प्राप्त होता है जो की आपके जीवन को जीने में बहुत ही आसानी पैदा कर देता है जैँ किताफ़ने में पैदा थाई रामचरित में भ्राप्त है ज्यावन को जीने जान प्राप्त है जामचरित में बहुत है इस किताब को पढ़ने से आपको बहुत सारी जानकारी के साथ साथ आपकी कई सारी समस्याओं का समधान भी मिल जाएगा कजिता लिए। इस किताब में श्री राम भगवान की जीवन के बारे में बताया गया है इसमें बताया गया है कि श्री राम अपने पिता के बचन को पूरा करने के लिए 14 मर्श के लिए वनवास चले गये थे 14 मर्श के लिए बताया गया है श्री राम ने अपने जीवन में कितने अच्छे और बड़े काम किये हैं श्री राम ने अपने जीवन में कई सारे दुष्ट और अधरमी राजसों का अंत किया है और हमेशा शांती बनाए रखी है राम चरित्मानस किताब को पढ़ने से हमारे जीवन में चल रहे सभी बुरायों का पता चल जाता है झाल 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 जिसे हम दूर करके एक अच्छे व्यक्ति बन सकते हैं इस किताब को कोई भी रखती पढ़ सकता है झाल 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 इस किताब में बताया गया है कि हमें हमेशा सत्य के मार्क पर चलना चाहिए और हमें कोई ऐसा कारे नहीं करना चाहिए जिसे किसी के हिर्दे को पेड़ा पहुचे निष्कार्ष हमें किताबे पढ़नी चाहिए क्योंकि किताबों से हमें मनुरंजन और ग्यान दोनों मिलता है मैं अपने प्रिये किताब रामचरित मानस को रोज पढ़ती हूँ और इससे मैं रोज नहीं नहीं बाते सीखती हूँ और अपने जीवन में उन सभी बातों पर ध्यान देती हूँ बातों किता हुआए किता चाहिए कर दो नहीं बातों प्रोज़ अभसपने